वेलकम टू बैक माई चैनल आज हम बनाने वाले हैं वेज बिर्यानी तो चलो लाइस गो तेर नहीं करते पटापट से स्टार्ट कर देते बिर्यानी और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट चुरूर करना है आज हम बनाएंगे पनीर बिर्यानी तो पनीर हम पह ब्राउन हो चुका है भी निकालेंगे इसके बाद डालेंगे हम वाटाना इसमें एट कर देंगे जिससे वाटाटा वाटाना सब मिक्स होए अब डालेंगे हम जीरा और कड़ी पत्ता और कांदा डालने के बाद इसे भी हम ब्राउन कर देंगे इसके बाद हमें करना है अब बाद हम लेंगे बिर्याइनी मसाला और घर का थोड़ा सा मसाला मसाला किंग कीचन किंग मसाला लेके उसे अच्छे से मिक्स करेंगे अच्छे से मिक्स करना है इसे मैं थोड़ा सा पानी एड़ करके इसे भी मिक्स करेंगे और उसके बाद टामाटर एड़ करने वाले हैं हम हमारा अच्छे तरह से पफ़ चुका है अब इसके बाद हम डालेंगे पुरी भाजी और भाजी को भी अच्छे से मिक्स करना है मिक्स करने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम अस्टाला और हमारा भाजी पफ़ चुका है थोड़ा हलका के बाद हम डालेंगे स्वाद अनुका नमक, नमक आप अपने इसाप से डाल सकते हैं, और नमक डालने के बाद उसे भी अच्छे तरह से मिक्स करना है, उसके बाद लेंगे हम एक कुकर, उसमें चावल डालेंगे 1.5 कप, आप अपने इसाप से कितना शिये, और उसे बाद प अजी बनाएदें इसे मिक्स करके पानी एट करके और थो उपर से डालेंगे हम धनिया दनिया डालने के बाद इस अच्छे से पकाने और बहुत सारे आप गाजर अगरे भी डाल सकते अगर आपको चीह रहेगा तो साधुने साथ नमक डालनी के बाद हमें डालना है काली मिरिच का पाउडर जलजीरा अब दोनों को हमें अच्छे से मिक्स कर देना है और दया एट करके भी मिक्स कर सकते और फाइनली हमारा कचुंबर और बिर्यानी रेडी है और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट जुरूर करना थाइंक यू